सपा गटपंधन में तूट की खबरें लगातार सुनने में आ रही हैं और ऐसी खबरों के बीच में खुल कर सामने आई पल्लवी पटेल पल्लवी पटेल ने कहा चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन उनका समर्थन अखिलेश यादव के साथ ही रहेगा पल्लवी पटेल के इस एलान के बाद सबकी नजरें ओपी राजभर पर जाकर टिक गई सुभासपा प्रमुक ओम प्रकाश राजभर और अखिलेश यादव के बीच की तना तनी बीदे काफी वक्त से लगातार सुनने में आ रही थी अब ऐसी तमाम खबरों के बीच में ओम प्रकाश राजभर ने आखिरकार अपना रुक साफ कर दिया है जी हाँ ओपी राजभर ने साफ साफ पता दिया है कि यूपी को लेकर उनकी रन्नीती क्या है सुभासपा प्रमुक ओम प्रकाश राजभर बीते दिनों खुल कर अखिलेश यादव के घर मुलायम सिंग यादव से मुलाकात करने के लिए पहुंचे दरसल हाल ही में मुलायम सिंग यादव की पत्वी साथना यादव का मिधन हुआ राजभर ने सोशल मीडिया पर ट्वीट करते हुए नेता जी के साथ अपनी मुलाकात की तस्वीर शेयर की सपा से रिष्टों में तनातनी के बाद राजभर के स्ट्वीट से कई तरह की अतकले लगनी शुरू हो गई आपको बता दे जिस तरह से मुलायम सिंग यादव के घर जाकर शोक समवेधना ओम प्रकाश राजभर ने व्यक्त की उससे साफ साफ मालूम पड़ता है कि वो कई मुद्दों पर अखिलेश यादव से असंतुष्ट तो हो सकते हैं लेकिन सपा से अलग होकर राजनीती पर विचार कताई नहीं कर रहे हैं आपको बता दे रास्टुपती चुनाप में ओम प्रकाश राजभर एंटिये उमीरवार का समर्थन कर रहे हैं जिसके बाद सपा और सुभासुपा के गटबंधन पर तूट का खत्रा मंधरा रहा है और वहाँ दूसरी तरफ ओम प्रकाश राजभर ने साफ साफ ये भी कह दिया है कि नेताजी के परिवार के साथ उनके जो समबंध हैं वो हमेशा मधुर रहेंगे नेक्स्ट नाइन नियूस रूम के रिपोर्ट